देखिए, पूरी तैयारी है और दूसरी बात है कि आदरणीय लालू प्रसाद यादव को भारत के लोग, खासकर बिहार के लोग काफ़ी इंतजार कर रहे थे कि सिंगापुर में उनका किडनी ट्रांसप्लांट हुआ है और सफल ट्रांस ट्रांसप्लांट हुआ है और हम लोग काफ़ी खुश हैं और उनके दीर्घायु होने का हम लोग कामना करते हैं और उनके रहने से हम लोग पार्टी का मनोबल आगे बढ़ता है और जो लोग भी कुछ इधर उधर कर रहे हैं उस पर निश्चित रूप से उनकी नज़र है और जो खिलाफ पार्टी के कर रहे हैं या गठबंधन, महागठबंधन के खिलाफ में कुछ अनाप शनाप बोलने वाले पर विराम लगेगा, रोक लगेगी।
बिहार में आप लोग सरकार में है, सबसे बड़ी पार्टी है, नीतीश कुमार भी देश भ्रमण की बात कर रहे हैं। lalu yadav के आने के बाद क्या समीकरण बनेगा, मजबूती मिलेगी नीतीश कुमार को देश यात्रा पर?
निश्चित रूप से निश्चित रूप से माननीय मुख्यमंत्री जी को मजबूती मिलेगी और निश्चित रूप से कंधे से कंधे मिलाकर हमारे नेता और बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव और माननीय मुख्यमंत्री कंधे से कंधे मिलाकर चल रहे हैं और बिहार के सर्वांगीण विकास का काम कर रहे हैं और देश की राजनीति पर भी काफी नजर है और निश्चित रूप से इस विधानसभा सत्र के बाद माननीय मुख्यमंत्री देश के भ्रमण पर निकलेंगे और सारे विपक्षी एकता को एक मंच पर लाने का प्रयास हमारे नेता आ गए हैं, भारत आ रहे हैं और भारत आते ही बिहार में ही नहीं देश में काफी उथल पुथल होगा और निश्चित रूप से बिहार का अगला चेहरा होगा प्रधानमंत्री का और हमको लगता है कि प्रधानमंत्री का होना आवश्यक है बिहार के लोगों का, क्योंकि राष्ट्रपति तो हम लोग ले लिए हैं, प्रधानमंत्री कभी नहीं हुआ है। को लगता है कि इस बार हम लोग प्रधानमंत्री भी ले लेंगे।
तो प्रधानमंत्री के लिए आप मनोनीत करेंगे आप लोग नीतीश कुमार को, तो क्या लगता है तेजस्वी यादव के लिए रास्ता अब साफ हो जाएगा सीएम बनने का lalu yadav के आने के बाद?
अब उनके बाद है कौन, उनके बाद है कौन, तेजस्वी यादव के अलावा है कौन और बिहार को संभालने वाला और जो युवा तुर्क और जो युवाओं के जो आइकॉन हैं वो तेजस्वी प्रसाद यादव हैं। अभी आपने सर्वे देखा होगा, बीजेपी का सर्वे, जिसमें बिहार से बीजेपी सफाया दिखाई दे रहा है एमपी के इलेक्शन में। सैंतीस सीट, चालीस में सैंतीस सीट वो खुद कह रहा है कि सैंतीस सीट उनके था पाले में जाएगा। तो लगता है कि तेजस्वी यादव और आदरणीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जोड़ी जो है पूरे देश को हिला देगा और सारे विपक्ष के लोगों को एक मंच पर लाने का काम करेगा।